हेलो दोस्तों, मैं हूँ प्रीतम और आपका स्वागत है Preetam's kitchen में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही चटपटी और झटपट बनने वाली egg fried rice की रेसिपी। इसे बनाना बहुत आसान है और इसकी सबसे ख़ास बात है कि ये बहुत ही हेल्दी और कुछ ही इंग्रेडिएंट से मिलकर बनता है। और आज मैं इस रेसिपी को कुछ ही मसाले से और बहुत ही टेस्टी बनाकर तैयार करूँगी। तो इस रेसिपी को एक बार तो ट्राई करना बनता है। और हमेशा की तरह वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और साथ ही साथ घंटी भी दबा दें ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। Egg fried rice बनाने के लिए हम सबसे पहले rice को पकाएँगे। और यहाँ मैंने 1 cup बासमती चावल लिया है। ये मैंने बड़े दाने वाले चावल लिए हैं जिससे हम पुलाव या बिरयानी बनाते हैं। अब इसे एक बाउल में डालेंगे और अच्छे से धो लेंगे। अब यहाँ मैंने ये बड़े दाने वाले बासमती चावल लिए हैं। आप चाहो तो यहाँ रेगुलर rice का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए चावल को धो लेते हैं। अब चलते हैं आगे की प्रोसेस में। तो यहाँ मैंने एक कढ़ाई को गैस पर चढ़ाया है और अब इसमें 3 cup पानी डालेंगे। और अब गैस का फ्लेम हाई करके पानी में एक उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। और ये देखिए पानी में उबाल आ गया है। तो जैसे ही पानी में उबाल आएगा हम ये धोया हुआ चावल इसमें डाल देंगे। यहाँ हमें एक बात का ध्यान देना है कि जब तक पानी में उबाल नहीं आएगा तब तक हम चावल को पानी में नहीं डालेंगे। अगर पानी में बिना उबाल आए हम चावल को डालेंगे तो चावल स्टार्च रिलीज़ कर देगा और चावल जो हैं वो अच्छे नहीं बनेंगे। अब इसे हाई फ्लेम पर बिना ढके खुले में ही 8 से 10 मिनट तक पकाएंगे। और ये देखिए लगभग 8 मिनट के बाद जब हम इसे इस तरह से दबा कर देखेंगे तो ये बिल्कुल आसानी से टूट रहा है। तो बस हमें चावल को इतना ही पकाना है। चावल को पकाने का टाइम थोड़ा वैरी कर सकता है, डिपेंड करता है चावल पर और गैस की फ्लेम पर। तो बस इसी स्टेज पर हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे जल्दी से स्ट्रेनर में छान लेंगे ताकि ये ओवर कुक ना हो। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से छान लिया है और ये बिल्कुल भी ओवर कुक नहीं हुआ है। इसका एक एक दाना अलग-अलग है। तो अब हम इसे साइड में रखेंगे और हाँ, हमें इसे खुले में ही रखना है, ढकना बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि ये भाप से भी ओवर कुक हो जाएगा। तो चलिए इसे साइड में रखते हैं और आगे के प्रोसेस करते हैं। तो अब मैंने यहाँ एक पैन को गैस पर चढ़ाया है और पैन के गर्म होने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ 2 चम्मच सरसों तेल। अब जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब फ्लेम को लो मीडियम करके मैंने 4 अंडे लिए हैं। ये हम एक एक करके पैन में तोड़ कर डालेंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से। तो हम चारों अंडों को इसी तरह से तोड़ कर डालेंगे। और अब इस पर हम थोड़ा सा नमक डालेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ एक मीडियम साइज के प्याज को बारीक काट कर लिया है, ये इसमें स्प्रेड करते हुए डालेंगे।
अब मैंने यहाँ काली मिर्च पाउडर लिया है, ये दो से तीन पिंच इस पर स्प्रेड करेंगे। अब इसे इस तरह से मिक्स करते हुए फ्राई कर लेंगे। इसे फ्राई करने में लगभग चार से पाँच मिनट लग जाते हैं। हमें इसे हल्का सुनहरा कलर होने तक फ्राई करना है। और ये देखिए, लगभग पाँच मिनट के बाद हमारा अंडा भुजरी बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे भी साइड में रखेंगे। अब मैंने फिर से गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाया है और कढ़ाई के गर्म होने के बाद इसमें तीन चम्मच cooking oil डालेंगे और जैसे ही तेल गर्म होगा हम इसमें ये कटी हुई तीन हरी मिर्च डालेंगे। उसके बाद छः से सात लहसुन की कली को बारीक काट कर डालेंगे और इसे एक बार चला लेंगे। अब फ्लेम को हाई करेंगे और अब मैंने यहाँ दो मीडियम साइज़ के प्याज को थोड़े मोटे पीसेस में काट कर लिया है। ये इसमें डालेंगे और दो मिनट तक फ्राई करेंगे। हमें इसे हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। हमें प्याज को ब्राउन नहीं करना है, बस ट्रांसलूसेंट होने तक इसे फ्राई करेंगे। और जैसे ही प्याज ट्रांसलूसेंट हो जाएगा, उसके बाद मैंने यहाँ एक गाजर को इस तरह से काट कर लिया है, ये इसमें डालेंगे। उसके बाद मैंने शिमला मिर्च को भी इस तरह से लंबाई में काट कर लिया है। अब इन्हें भी दो मिनट के लिए इस तरह से चलाते हुए हाई फ्लेम पर ही सौटे कर लेंगे। हमें सब्जियों को गलाना नहीं है, बस क्रंची होने तक ही फ्राई करना है। और अब दो मिनट के बाद सब्जियों को सौटे करने के बाद मैंने यहाँ वन बाई फोर चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच ही काली मिर्च पाउडर लिया है। और अब टेस्ट के अनुसार नमक डालेंगे। उसके बाद सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए एक मिनट तक मसाले को भून लेंगे। और अब मसाले को भूनने के बाद मैंने यहाँ दो चम्मच soya sauce लिया है और फिर मैंने एक चम्मच विनेगर लिया है। अब एक बार सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद हमने जो चावल बॉईल करके रखा था वो इसमें डालेंगे और फिर इसे हल्के हाथों से फ्लेम को मीडियम करके मिलाएंगे। इस रेसिपी में soya sauce डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास हो तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और विनेगर की जगह आधा नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अब चावल अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम इसमें ये अंडा भुजरी डालेंगे और इसे भी हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। और अब मैंने यहाँ धनिया पत्ता को बारीक काट कर लिया है, ये इसमें डालेंगे और इसे भी मिक्स करेंगे। अब सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम बंद करेंगे और अब हमारा egg fried rice तैयार है सर्व करने के लिए। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये कितना लाजवाब बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही टेस्टी और चटपटा egg fried rice बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। तो आ गया ना इसे देखकर आपके भी मुंह में पानी। तो प्लेन fried rice खाते खाते अगर बोर हो गए हैं तो बस एक बार मेरे इस तरीके से egg fried rice बनाकर देखिए और फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।